रूट्स, जड़, अगर हमारे जिवन में हमारा कोई उद्देश है, पर्पस ओफ लाइफ क्लियर है, तो वो पूरा करने के लिए हमारी जड़े बहुत मजबूत होनी चाहिए, हम हमारे रूट्स से जुड़े होने चाहिए, इंपोर्टन यह है, नमबर वन, कि क्या हमें हमारा पर्पस ओफ लाइफ मालूम है, अगर मालूम है तो उचकी रूट्स कौन सी है, वो मालूम है, और तीसरा और सबसी इंपोर्टन पार्ट, क्योंकि अगर पहले दो पार्ट तो गनान है, गनान कोई भी दे देगा, आप कही से ले लोगे, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन सिर्फ गनान से कुछ नहीं होता, knowledge is not power, applied knowledge is power, so अगर वो roots आपको मालूम पढ़ गया है, सबसे पहले उद्दिश आपको मालूम पढ़ गया है, उद्दिश का root मालूम हो गया, तो वो roots क्या है और उसे कैसे निभाना है आपको discipline के साथ, क्योंकि आपने कभी पेड को उड़ते हुए दिखा है, लेकिन आपने इनसान को उड़ते हुए दिखा होगा, क्योंकि बहुत सारे इनसान हवा में उड़ते हैं, उड़ते हैं इसलिए क्योंकि उसके roots से वो अलग हो गया, लेकि आप सोचिए कि एकर पेड कोई roots से अलग हो गया और उडने लगा तो वह खतम हो जाएगा तो जब तक आप अपने रूट के साथ जूड़े हुए तब तक हम सब सलामत हैं और आप हम सब ग्रो कर रहे हैं तो हमारी संस्कूरूती के रूट्स हो सकते हैं हमारे बिजनस के रूट्स हो सकते हैं हमारे जीवन के उद्देश के रूट्स हो सकते हैं तो अपने अपने उद्देश को जानिए उद्देश से आप उसके रूट्स को जानिए और roots को discipline से follow कीजिए और उसमें कहीं भी तकलिफ हो तो kaushal सा हमेशा आपके साथ है हम कभी भी मिल सकते है ये मेरा business नहीं है मैं motivation speaker नहीं हूँ मैं पैसा नहीं लेता लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे through किसी के जिन्गी में रंग भरे और आप सब के सपने पूरे हो तो आप कभी भी उसके बारे में पूछना हो तो मुझसे पूछ सकते हैं क्योंकि जिन्गी मिल के बिताएंगे